अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। आज का जो दिन है वह है खास तौर से सोमवार। सोम मने होता है चंद्रमा। सनातन धर्म में चंद्रमा की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है और जितने आप पक्ष देखते हैं, खासतौर से वैज्ञानिक तरीके से देखा जाए तो चंद्रमा की बड़ी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। चंद्रमा मन का कारक होता है। कहते हैं कि चंद्रमा मन सो जायते। अगर आप मन के हारे हार हैं तो और मन के जीते जीत। अगर आप कोई भी कार्य करते हैं, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़िया है और आप मन से सोचते हैं कि हम जीत सकते हैं तो आप निश्चित रूप से जीत सकते हैं। सारी कल्पना पर निर्भर करता है। अगर आपकी सोच पॉजिटिव है तो आप महान उन्नत कर सकते हैं। विघ्न बाधाएं बहुत मायने नहीं रखती और उपलब्धियों के लिए अच्छा होता है। तो खास तौर से सनातन धर्म में चंद्रमा की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। एकाग्र होना जरूरी है और किसी भी कार्य पर टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर अगर कार्य करते हैं तो अच्छा रहेगा। आलस्य का परित्याग करें। तो चंद्रमा को प्रसन्न करने के लिए आपको क्या करना है जिससे आपका मन नियंत्रित रहे, आपकी एकाग्रता बढ़े और आपको घबराहट बेचैनी न हो और आप अपनी पूरी पूरी ऊर्जा का सदुपयोग करें। उसके लिए क्या करना है कि ओम सोम सोमाय नमः। चंद्रमा भगवान शिव के मस्तक पर रहता है। भगवान शिव ने चंद्रमा को अपने मस्तक पर धारण किया हुआ है, तो आप भगवान शिव की आराधना करें। ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र से आप जप करें। और सोमवार के दिन भगवान Bholenath को क्या करें कि बेलपत्र, चावल और गाय का दूध इस मंत्र से अर्पित करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। गरीबों को क्या करें कि दही या दूध वितरण करें। पूर्णिमा के दिन खास तौर से अगर सोमवार हो, पूर्णिमा हो, तो आटा या सफ़ेद वस्त्र या वस्तु जरूर दान करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। गाय को अपने हाथ से खास तौर से क्या करें कि रोटी जरूर खिलाएं अपने हाथ से, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो ये छोटे-छोटे उपाय हैं, अगर करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा। अगर विद्यार्थी हैं आप और आपका एकाग्रता नहीं बन पा रहा है, एकाग्र होने के लिए आप क्या करें कि चांदी का चंद्रमा बनवा लीजिए और अपने गले में धारण करें। और जो विद्यार्थी हैं खास तौर से क्या करें कि रात में चांदी का गिलास अपने सिरहाने रखें जहाँ सोते हैं और उसमें जल रख लें। सुबह उठते उस जल को धारण करें। आप देखेंगे जल को, अगर आप जलपान को पीते हैं, जल को पीते हैं तो आपका एकाग्रता बढ़ेगा। तो छोटे-छोटे उपाय करते हैं तो आपका जीवन शानदार हो जाएगा।